दोस्तों कि आपको पता है इंडियन किर्केटर को कितनी सेलरी मिलती है? चलिए आज हम बात करते हैं इंडियन किर्केटर के सेलरी के बाले में दोस्तों इंडियन किर्केटर को सेलरी BCCI के दुआरा मिलती है दोस्तो BCCI इंडियन किर्किटर को सेलरी उनकी परफॉर्मेंस के बेस पर देता है और BCCI ने ग्रेडिंग सिस्टम बनाया हुआ है जैसे ग्रेड A+, A, B और C जो कि प्लेयर की परफॉर्मेंस पर आधारित होता है जैसे कि कोई प्लेयर लगातार अच्छी परफॉर्मेंस दे A+, ग्रेड वालों को साथ करोड रूपे सालाना और A ग्रेड वालों को पांच करोड रूपे, B ग्रेड वालों को तीन करोड रूपे सालाना और लास में ग्रेड C वालों को एक करोड रूपे सालाना मिलते हैं दोस्तों, सेलरी से अलग भी किर्केटर की परफॉर्मेंस के बेस पर बोनस मिलता रहता है और सभी खिलाडियों को टेस्ट मैच, वंडे मैच और टी-टुवंटी मैच के लिए सेलरी से अलग भी पैसा मिलता है टेस्ट मैच के लिए परते खिलाडी को 15 लाग रूपे, वंडे मैच के लिए परते खिलाडी को 6 लाग रूपे और टी-टुवंटी मैच खेलने के लिए परते खिलाडी को 33 लाग रूपे दिये जाते हैं वंडे मैच ये टेस्ट मैच में यदि कोई खिलाडी सतक बनाता है तो उसे 5 लाग रुपे बोनस के मिलते हैं अलग से अगर 12 सतक बनाता है तो 7 लाग रुपे बोनस मिलता है चाहे वो किसी भी गरेड से हो ये बोनस उनकी गरेड पर आधारित नहीं होता है उनकी परफॉर्म जिसमें रवी चंद्रा नस्विन, रविंद जडेजा, केल, रहूल, मुहमद समय और इसब पंत आते हैं। तो वीडियो को लाइक करना और सिस्क्राइब करना नहीं भूले। थेंक यूू।